आ गया आ गया आ गया। आखिरकार आप सबका टर्म एंड एग्जामिनेशंस का रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश हो चुका है। जैसे कि आप स्क्रीन पे इस समय देख रहे हो टर्म इन दिसंबर 2020 एग्जामिनेशंस का रिजल्ट। तो दोस्तों आप सबका रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। आप सब अपने रिजल्ट को चेक कर ले, लेकिन आपको सिर्फ रिजल्ट को कैसे चेक करना है, कैसे फाइंड आउट करना है कि आप पास हुए हैं या नहीं, और IGNOU ने आखिर ऐसा क्यों किया कि आपकी एग्जामिनेशन से पहले ही उन्होंने आपको रिजल्ट थमा दिया। अब आप सबको बता दूं, क्या रिजल्ट में सब फेल हो जाएंगे क्योंकि IGNOU ने इतनी जल्दबाजी कर दी है, या फिर इसके पीछे कुछ और रीज़न है। तो चलिए सब बताते हैं एक एक करके। बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ है जो IGNOU ने अभी पब्लिश की है, अभी अभी नोटिस निकाली है। तो hello and welcome to my YouTube channel, मैं हूँ आरोही और आपका Resham Class में मोस्ट वेलकम है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पता चलेगी जो IGNOU ने अभी लेटेस्ट दी है, क्योंकि इस समय आपको अप टू डेट रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि IGNOU के एग्जामिनेशंस का ये समय है और आपको आपकी हर एक नोटिस की जांच करनी चाहिए। इसके लिए आप बेल आइकन दबाना ना भूलें। और रिज़ल्ट को देखिए, रिज़ल्ट का जो टैब है वो 2020 के दिसंबर एग्जामिनेशन के टैब से ही खुला हुआ है, क्योंकि भले ही एग्जामिनेशन जो है वो पोस्टपोन होकर फरवरी पहुंच गई है, लेकिन रिज़ल्ट का जो टैब है वो आपका 2020 का ही ये रिज़ल्ट होगा, ना कि फरवरी का रिजल्ट होगा। आपको इस बात की टेंशन थी, बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि हमारा एग्जामिनेशन तो फरवरी में हुआ है, तो क्या फिर हमारा सेशन या फिर हमारे ग्रेड कार्ड में फरवरी मेंशन होगा, हमारी रिजल्ट में डिले डेट मेंशन होगी? तो ऐसा कुछ नहीं है। आपका रिजल्ट भले ही लेट से आ रहा है, फरवरी में आ रहा है, लेकिन आपका जो डेट रहेगा सेशन का वो दिसंबर सेशन ही काउंट होगा। लेकिन उसी के साथ और बहुत सारी न्यूज़ है, जैसे कि आप देख सकते हो इस समय स्क्रीन पे देख रहे हो, ये IGNOU का वेबसाइट है और यहाँ पे आपके लिए result of term end examination 2020 का एक नया यहाँ पे लिंक दिया गया है जो बिल्कुल ही न्यू है। आखिर इस लिंक में क्या है, तो चलिए आपको दिखाते हैं। लिंक में आपके रिजल्ट को है। जैसे ही आप इस लिंक में आते हो, आप आ जाते हो इस रिजल्ट वाले टैब में। अब आपको इसमें करना क्या है, यहाँ पे आपको नॉट डिजिट का इनरोलमेंट नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आप उसको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे IGNOU ने प्रोग्राम चूज़ करने का कोई ऑप्शन नहीं दिया है। आप एक बात को नोटिस कीजिए, जब आप नॉर्मली आप अपना रिजल्ट चेक करते हैं तब आपको कहा जाता है कि आप अपना इनरोलमेंट नंबर प्लस आपको आपका प्रोग्राम का जो कोड है वो आपको डालना होता है। जैसे M S O, M S O हो गया, एम एस टी हो गया, आपकी जो भी कोर्स है, आप जिस भी कोर्स की कर रहे हो, bachelor, master degree, certificate course, आपको उसमें मेंशन करना होता है, तभी जाके आपका रिजल्ट का टैब खुलता है। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें सिंपली बस कह दिया गया है कि आप अपने 9 डिजिट का नंबर जो है यहाँ पे एंटर कीजिए, सबमिट कीजिए, आपका रिजल्ट दिख जाएगा।
अब यहाँ पे दो कंडीशन है, यहाँ पे दो इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं। पहला आप देखो तो यहाँ पे कहा गया है remaining result of term end assignment practical and project awards is a continuous process and will be updated soon. यहाँ पे कहा गया है कि अगर आपका जो रिजल्ट है, टर्म एंड का result, assignment, practical, project work जितने भी हैं उसकी प्रोसेसिंग चल रही है, आपका रिजल्ट जल्द ही पब्लिश हो जाएगा। यानी इसके कहने का मतलब है कि अगर आपका अभी तक पेपर कंप्लीट नहीं हुआ है और आपका अप टू डेट नहीं होगा तो आप इसके लिए घबराए नहीं, क्योंकि रिज़ल्ट जो है आपको आपके प्रोसेस में है तो वो जल्दी ही अपडेट हो जाएगी। यहाँ पे कहा गया है दूसरे पे कि in case any student is not found to to be booked under unfair means the result of the particular student will be cancel. अगर आपने नियमों का उल्लंघन किया है एग्जामिनेशंस में तो आपका जो रिज़ल्ट है वो आपका कैंसिल कर दिया जाएगा, यानी बिल्कुल ही आपका रिज़ल्ट फेल में हो गया होगा। तो आप सब इस बात पे ध्यान रखें कि ये दो इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दे दी गई है। अब चलिए बात करते हैं कि ये रिज़ल्ट का मतलब क्या है और क्या इस रिज़ल्ट की कोई वैलिडेशन है या फिर ये रिज़ल्ट जो है आगे बदल जाएगा। तो जैसे कि आप देखते हो नॉर्मल जब भी आपका रिज़ल्ट जो शो होता है वो कुछ इस तरह का होता है। ये आपका दो तरीके का रिज़ल्ट IGNOU में दिया जाता है। एक जो आप टर्म इन एग्जामिनेशंस में देते हो वो आपका रिज़ल्ट ग्रेड कार्ड के रूप में हो जाता है। दूसरा रिज़ल्ट हो जाता है आपका फाइनल रिज़ल्ट। तो भले ही आप फाइनल ईयर के एग्जामिनेशन दे रहे हो लेकिन आपका ये रिज़ल्ट आपका फाइनल रिज़ल्ट नहीं है। ये बस आपको मार्क्स को दर्शाएगा कि आपने कितने मार्क्स लाए हैं। जैसे कि ये एक आपको मैं सैंपल दिखा रही हूँ जो टर्म इन एग्जामिनेशन का है। यहाँ पे आपके जो ग्रेड कार्ड होंगे कुछ इसी तरह के होंगे, जहाँ पे बताया जाएगा आपको आपके मार्क्स, टोटल मार्क्स, आपने कब एग्जामिनेशन दिया और आपके नंबर कितने आए। और इसी के साथ आपको बताया जाएगा कि आपका रिजल्ट जो है कंप्लीट है या फिर नहीं है। बहुत सारे रिजल्ट हैं जो आपको नहीं दिखेंगे, ठीक है, उसके रीज़न अलग-अलग हो सकते हैं। उसके रीज़न हो सकते हैं बहुत सारे लोगों को इस तरह के होगा कि आपका term and examination not found, तो आप इसके लिए घबराए नहीं क्योंकि रिजल्ट आपका डिक्लेयर होगा तो आपको शो करेगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए और एक खबर है कि आप जब एग्जामिनेशंस में बैठते हैं तो आपको पासिंग मार्क्स ज़रूर ध्यान से देखना चाहिए। मैक्सिमम मार्क्स 70 है और आप उसमें 20 मार्क्स लेके आ रहे हो तो फिर क्या ये क्राइटेरिया को फॉलो करता है? मैंने अपने वीडियोस पे बनाया है कि कितने आपको नंबर चाहिए कि आप पास होंगे फेल होंगे, उसके बारे में मैंने आपको बताया था। आप ध्यान से वीडियो को देखिए, फिर से डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसका लिंक होगा, आप जाके चैनल पे ज़रूर देखिए। और उसके बाद आपको बता दूं कि जैसे ही आपका एग्जामिनेशंस का जो रिज़ल्ट है वो फिर जब डिक्लेरेशन हो जाएगी तो आपको फाइनल रिज़ल्ट आपको लेना पड़ेगा।
कुछ रिजल्ट कुछ इस तरह से भी होते हैं, जैसे कि आपको नॉट कंप्लीटेड शो करेंगे तो उसका रीज़न आपको फाइंड आउट करना होगा कि अगर हमारा नॉट कंप्लीटेड है तो किस वजह से है, कि क्या वो थ्योरी की वजह से है या फिर प्रैक्टिकल या फिर आपका असाइनमेंट। तीन रीज़न हो सकते हैं। अगर आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो प्रैक्टिकल इंक्लूड होंगे, वरना नहीं। आपको ध्यान में रखना होगा क्या आपने असाइनमेंट में कम नंबर तो नहीं लाए, अगर आपने कम नंबर लाए हैं तो फिर आपको यहाँ पे नॉट कंप्लीटेड शो होगा। कंप्लीटेड नॉट कंप्लीटेड यही आपका मैटर करता है कि कितने सब्जेक्ट में आपका कंप्लीटेड है। कंप्लीटेड कहने का मतलब कोई इशू नहीं है आपका, आपका क्लियरली जो है ना रिजल्ट में पेपर में कोई दिक्कत नहीं है, आपका ये सब्जेक्ट जो है कंप्लीट हो गया। नॉट कंप्लीटेड का मीनिंग होता है कि आपका अभी भी प्रॉब्लम है, आपने फेल किया है, अब आपने थ्योरी में फेल किया है, प्रैक्टिकल में फेल किया है, ये आपको देखना होगा। इसी हिसाब से ग्रेड कार्ड चेक की जाती है। अब हम बात करते हैं अगले टॉपिक पे जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जो IGNOU की तरफ से आया। यहाँ पे आप सबके लिए जो है 28 फरवरी 2021 तक यहाँ आपके लिए कहा गया है कि आप अपना री रजिस्ट्रेशन ज़रूर करा लें। री रजिस्ट्रेशन करते समय अच्छे से ध्यान रखिएगा कि आपको अगर अपना नंबर चेंज कराना है, आपको अपना कोर्स चेंज कराना है तो आप करवा सकते हैं, क्योंकि आपको आपका कोर्स और प्रोग्राम चेंज करवाने के लिए भी आपको यही फैसिलिटी दी जाती है। और आप अपने कितने सब्जेक्ट्स लेने चाहोगे, आप मीडियम कौन सा चूज़ करोगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको बताएगी। तो आप री रजिस्ट्रेशन ज़रूर से ज़रूर करा लें। और उसी के साथ हॉल टिकट का भी लिंक अभी भी जारी है। आप अपना हॉल टिकट अगर एक बार निकाल चुके हैं तो फिर से दोबारा एंटर करके चेक कीजिए कि क्या सेम डेट पे एग्जामिनेशन है या फिर एग्जामिनेशंस अभी डेट जो है वो बदल गई है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें। और दोस्तों आपको जैसे ही रिजल्ट आएगा और आप अपने रिजल्ट चेक करके देखिए कि क्या आपका रिजल्ट इस समय निकल रहा है या फिर नहीं निकल रहा है। और अगर आपके रिजल्ट फेल में आते हैं तो फिर, फिर आप तुरंत अप्लाई कर देना नेक्स्ट एग्जामिनेशंस के लिए। तो क्या है पूरा प्रोसेस, जैसे ही रिजल्ट आएगा और कुछ अपडेट आती है हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। Thank you so much, video को फॉरवर्ड कीजिए।